modi जी को जय श्री राम।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, कांग्रेस सरकार के जमाने में सोनिया गांधी की चापलूसी को लेकर बीजेपी वाले कांग्रेस नेताओं को, कार्यकर्ताओं को चमचा कहकर बुलाते थे। उस दौर में चमचा शब्द बड़ा मशहूर हुआ, जहां सरपंच से लेकर सांसद तक के चुनाव में सोनिया गांधी का धन्यवाद किया जाता था। निश्चित तौर पर वो भी चापलूसी कहलाती थी, लेकिन वो चापलूसी आज के दौर में और भी ज्यादा हो गई है। बस फर्क यह है कि जब चमचा कहा जाता था, आज के दौर में भक्त कहा जाता है। चमचे और भक्त में कोई अंतर नहीं है, दोनों के एक ही मायने हैं। लेकिन व्यक्ति पूजा उस दौर से भी ज्यादा खतरनाक हो गई है। और व्यक्ति पूजा का एक और ऐसा ही वीडियो सामने आया है, जब बीजेपी के राष्ट्रीय अधिवेशन में PM Modi मंच पर आते हैं। नितिन गडकरी, Rajnath Singh, Amit Shah, JP Nadda, तमाम नेता उनके साथ मंच पर होते हैं और एक बड़ी माला लाई जाती है। अमूमन राजनीतिक रैली में या ऐसे कार्यक्रम में क्या होता है, जब बड़ी माला लाई जाती है तो सब नेता उस माला के गोल दायरे में आ जाते हैं, वो माला सभी नेताओं को पहनाई जाती है।
modi जी को जय श्री राम।
और ऐसा ही समझकर, राजनीति की इस रवायत को ही समझकर Rajnath Singh और JP Nadda उस माला के अंदर आने की कोशिश करते हैं,
modi जी को जय श्री राम। modi जी को जय श्री राम।
लेकिन चूंकि Amit Shah PM Modi के पुराने साथी हैं, वो उनके मूड को समझते हैं, तो वो अचानक आते हैं और माला को थोड़ा सा नीचे कर देते हैं।
राम। modi जी को जय श्री राम।
इशारा मिल जाता है बड़े नेताओं को कि जहां modi खड़े होते हैं उनकी माला में दूसरा कोई नहीं आ सकता। Rajnath Singh भी चुपचाप माला से बाहर निकल जाते हैं। हालांकि उनका चेहरा देखने लायक होता है, चेहरे का रंग उड़ जाता है, सकपका जाते हैं। JP Nadda भी चुपचाप बाहर हो जाते हैं और वो माला अकेले PM Modi को पहना दी जाती है। Amit Shah का ऐसा करना दिखाता है कि व्यक्ति पूजा बीजेपी के दौर में किस स्तर तक पहुंच गई है।
को जय श्री राम। modi जी को जय श्री राम।
इसीलिए Rajnath Singh के मजे लेते हुए विपक्षी नेता अब उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। सुप्रिया श्रीनेत ने यह वीडियो ट्वीट किया और कहा कि कड़ी निंदा, क्योंकि Rajnath Singh को कई बार निंदा के लिए भी जाना जाता है। जब भी कोई घटना होती है तो Rajnath Singh आकर उसकी निंदा कर जाते हैं और अमूमन यह माना जाता है कि सिर्फ निंदा करके ही काम चल जाता है, कड़ी कार्रवाई कोई नहीं होती। तो इसीलिए निंदा को लेकर Rajnath Singh को अक्सर ट्रोल किया जाता है। अब इस घटना को लेकर भी ट्रोल किया जा रहा है। लेकिन क्या ऐसी व्यक्ति पूजा होनी चाहिए? एक तरफ PM Modi कहते हैं कि देश में वीवीआईपी कल्चर खत्म हो गया है, प्रधानमंत्री से लेकर आम आदमी सब बराबर हैं, और यहां पर बीजेपी के नेताओं की इतनी हैसियत हो गई है कि PM Modi के बराबर में माला तक नहीं पहन सकते। जो Rajnath Singh कभी जिनका कद PM Modi से भी बड़ा माना जाता था, प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारी के दावेदार माने जाते थे, वो Rajnath Singh आज PM Modi के साथ माला में नहीं आ सकते, क्योंकि शायद बीजेपी नेताओं ने मान लिया है, PM Modi के थिंक टैंक ने मान लिया है कि PM Modi ग्लोबल लीडर बन गए हैं, विश्व गुरु बन गए हैं, तो बीजेपी नेताओं को माला में उनके साथ खड़ा नहीं होना चाहिए। आप बीजेपी नेताओं के साथ ऐसे व्यवहार को लेकर क्या सोचते हैं, जहां इतनी बड़ी माला सिर्फ अकेले PM Modi को पहनाई जाती है और जैसा कि राजनीतिक रैलियों में होता है कि ये माला सबको पहनाई जानी चाहिए थी, लेकिन Rajnath Singh और JP Nadda अंदर आने के बाद भी माला से बाहर हो जाते हैं।
आप व्यक्ति पूजा के ऐसे दौर को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।